में चुनावी मैदान से पिखे नीधा अभी हो और सिरफ कुरुक्षित्र कुरुक्षित्र नी मैं पूरे हर्याना के अंदर हमुखे हर्याना के अंदर में जा रहा हूं उनके चुनाब प्रचाइन में मैं काम कर रहा हूँ मुझे खुरुखशेतर से कॉंगरेस पार्टी ने मुझे तीन बार उम्मीदवर बनाया मुझे मौुखा दिया इस बार कुरुखशेतर से मेरे बड़े भाई चौदी निर्मल सिंग जी को पाटी ने मैदान में उता रहा है वो चौदी निर्मल सिंग जी मेरे से भी ज्यादा योगे हैं मेरे से ज्यादा अनुभवी हैं मेरे बड़े भाई हैं और हम दोनों भाई मिल करके सभी कॉंवरिस पाटी के साथ भी के साथ हम चुनाव लड़ रहे हैं जोगे तो होंगे पर पुरुक्षित्र संस्थी शेत्र से जो है उनका बहुत लगाव है और अब जहां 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 जा रहे हैं हमें बहुत समर्थन भी मिल रहे हैं परदानमंत्री आए और नोर तरीकों शिर्षा में शनी दियोल आ रहे हैं क्या फर्क पड़ेगा कांग्रेश को इसले देखें, मैं समझता हूँ, Dr. Ashok Tawar, जो है, शिरसा के जन-जन से जुड़े हुए हैं और वो यहां से धर्ती से जुड़े हुए निता हैं, उनके सबी लोगों से अपने संपर्क हैं. लोग जानते हैं कि जब भी वो Dr. Ashok Tawar को मिलना चाहते हैं, वो उन से मिल सकते हैं. और डॉक्टर अशोप तवर जो है यहां एक बहुत ही popular मैं कहूंगा popular है सबके बीच में इसने कोई भी आए उसे कोई फरक नहीं पड़ेगा और यह बात तो यही दिखाती है कि डॉक्टर अशोप तवर इतने मजबूत है कि प्रधान मंत्री को भी यहां पर आना पड़ रह कोई सपने देखे और वह सपने देख करके कुछ कुछ बोले तो हम किसी को रोप नहीं सकते वह उन्ता जो भी कह सकते हैं लेकिन वह जानते हैं कि वह बड़ी मुश्किल से आये हैं और जाने वाले वह खुद है लोग्सकों चुनाओं में आप कह लिए प्रदेश में और वो जो है जो मेरी माही जो है सार से चुनाओ रड़ी तो लगता चल रही थी कोई दबाव है आपके उपर रूलिंग पार्टी का दबाव रहा या किसी वर की जो वेवसाही घराने से आप जुड़े हुए हैं उस चीशका लेकर कोई दबाव थाप कर दो कोई मेरे पे क अपना जुप में 70-50 खिश्यट समय अनको में अदेता है इस समय जो है मैं अपने और अपने काम में गया थी काफी में बीज्य हूं आप मैं। विसके अंदर न 현재 संधिया चाहाई का समय में न दे पाओं इसलिए जो है कि ए चुनाओ जीतना एक बहुत बड़ी जिम्म yang जी कि जौदी निर्मल सिंगी जो है मुझसे भी जादा योगया इसके जो है मिलकर कि चनाव लट रहे हैं रसनारीक और राहूल जी भी आ रहे हैं तो यहां जहां जिसे हमारे यम्नानगर आए थे और वो आए थे लाडवा आए थे उनके आने से युवाओं के अंदर क्या बुजरूओं के अंदर क्या महिलाओं के अंदर एक अलग ही जोश एक खाला होता है जब आएंगे याँ पर तो आप देखेंगे कि किस तरह से जो हैं लोग उतसे उत्साहित होंगे और मैं समझता हूं कि आज राउल गांदी जी देश में जहां भी जा रहे हैं लोग वाग उनकी बातों को बहुत चाव से सुनते हैं और उनकी पात से सहमत भी होते हैं इसके आएंगे तो बहुत मैं समझता हूं कि उनको समर्थन मिलेगा